आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार मैं हूँ गोरोश इवास्तो आप हमाँ इसा देख रहा है प्राइम चर्चा के खास कारिकम बीकन चर्चा जैसे ही चुनाव खतम हुए बैसे ही सपरगर का कारेकम हुआ और सपरगर कारेकम होने के बाद जो सबसे बड़ी बार कही जा रही थी कि जो बादे है वो निभाए जाएंगे कि निभाए जाएंगे यहां तक कि सोयल ने भारती समाज पार्टी का राजभन ने यह कह भी दिया था कि अब समय बादे निभाने का है और इसी बादा निभाने के समय के दोरान ही उतबरे सरकार की दूसरी जब पारी सुरूई बीजेपी सरकार की योगी सरकार की तो उन्होंने अपने दूसरी पा तो कुल्म लाके जो रासन की युणा है वो तीर महीने प्रदेश में और केंद कि माध्यम से 6 महीने बढ़ा दी गई और कहा जा रहा है कि जो की विपच्छा आरूप लगा रहा था कि यह जो रासन है वो किबल चुनाओ तो रासन खतम हो जाएगा उनके उपर एक जबाब दे लिया गया है अब जबाब कैसा है चुकि अभी समय हम देख रहे हैं जैसे चुनाओ खता हुए बैसे बैसे पैट्र साथ जो तमाम खाट समगरी है उस पर असर पड़ता है बाड़ा मेंगे उनके वाज़े से तो निस्टिर रूप से जो महगाई बढ़ रही है अब प्रिस्ट यह है कि महगाई की मार पर अगर राजनीतिक डल है जो सत्ता में आए है और उन्होंने एक अलब प्राइग की र अनुर्णा है कि जो की 24 की चुनाओं को देखते बनाई गई है यह उसके फलसरूप किया गया है फिराल यह बीगल चर्चा का विश्टा है और इसमें चर्चा करने के हमां से जोड़े हैं बरिस पत्रका ग्रूप में बेजय दोबे जी और प्रवक्ता बीजेपी ग्रूप ने आदेज दिया उसके बाद 6 महीने की किन सरकार ने उजना बढ़ाई है खाद्दा ने उजना मुप्तिरासन की तो क्या मानते हैं कि यह महंगाई पर मरहम लगाई गई है कि लगाता है पेट्रोल डीजे के रेट बढ़ रहा है पर 180 पैसे बढ़ गया था आज 50 पैसे किमते बढ़ रहे हैं उससे निच्चित रूप से पूरी दुनिया में महंगाई बढ़ी है और उसके पहले कुरोना का रहा उससे महंगाई बढ़े है फिर भी भारत सरकार उत्तर प्रदेश सरकार मोदी जी की सरकार योगी जी की सरकार प्रत यूनिट पांच किलो रासन, नमक, चीनी, तेल, डाल, इतना सारा हर गरीब को प्रदेश में लभग 80 क्रोन लोगों को और उत्तरप्रदेश में 15 क्रोन लोगों को उत्तरप्रदेश सरकार देने काम कर रही है एक बार किन सरकार का पांच कीलो एक बार प्रदेश सरकार का पांच कीलो प्रतियुनित और एक बार ज्हो पहले से अध्या ऩहाँ जो आई पांच किलो दुरपय के हिसाब हो मिलता है ऐसे पंद्रा किलो रासन और तीन किलो डाल, तीन किलो नमग, तीन किलो चीनी, तीन किलो तेल अगर प्रदेश सरकार उसके अलावा आपको गैस मुफ्त देने काम कर रही है उजला जोना के तहत तो निश्ची तुरूप से गैस पर पचास पर बढ़ा रही है, यह जा के लेकिन फिर भी बारा सिलेंडर प्लस दो सिलेंडर सागर मुफ्त देने का जो सरकार लगातार काम कर रही है, इससे महंगाई पर कहीं न कहीं जो गरीब वर के लोग थे उस पर कंट्रोल लगने का निश्ची तुरूप से पाज़ा मिलेगा उसी करम में जैसे पदानमंतिर जी ने अगरे किया, तो देश के लगभग 2 करोण लोगों ने सबसिडी छोड़ी दिया, और पहले गरोजी आपको जानकारी होनी चाहिए कि पूरे देश में मात्र 2-3 करोण कनेक्शन थे, आज पूरे देश में 12 करोण कनेक्शन हो गए हैं राम नबाद जीर कोरोना के समय में जो कच्छे देल के दाम थे वह अंतरास्टी वैपारा बिल्कुल कम हो गए थे, तो अंतरास्टी कंपरी को समय दाम करने चाहिए, कोई कम नहीं किये गए, बाई देट चलते रहे, जनता जो है इस तरह कोरोण की मार चलती रही, तो महें अंतरास्टी अस्तर पर कम होता है, तो सरकार कम भी करने काम करती है, और जिस तरह से पुरी दुनिया में 15-20 रुपे पर लिटर रेट बढ़ा है, लेकिन भारत में तो 80 पैसे 1 रुपे ऐसे बढ़ रहा है, तो कहीं कहीं भारत सरकार महंगाई पर पूरा कंट्रोल कर रही ह और लगभग 80 करोण लोगों को रासन खाने से कोई आदमी गरीब कोई में भूका न रहे है, इसकी सरकार पूरी चिंता कर रही है, और लगातार उसको देने का काम कर रही है। जब कभी विपच्छ में लोग है, उनको बोलने का अधिकार है, अगर बोलेंगे नहीं तो लोग समस्वें कैसे विपच्छ में हैं तो हमारी अच्छी ओंजणाओ को भी गलत तरीक से पेस करने काम करेंगे। क्यों विपच्छ में हैं इसलिए हमको उनकी चिंता नहीं करनी है हमको तो तरपदेश के असी करून जो गरीब है उनकी चिंता हमरी परकार कर रही है इसलिए उनकी भलाई के लिए इस योजना को आगे बढ़ाने काम किया है जिरी बैरुजी क्या बोलते है राम नेबाद जी इस और जिए इस तो जो है आजकल इस्केंडल बहुत तकड़े चल रहे हैं घोटाले बहुत तकड़े चल रहे है आपके पडोस की जिले में लखेंपूर में जो है मैं आपको बता दूँ कि जो है हिंदुस्तान पेपर में छपा है फर्जी बैंक खातों के खोल खाते खोल करोणों हड़प रहे खाद्यान माफिया इसमें खाद्यान माफिया बहुत तरह से बहुत तकड़े से शक्री है जो बीपियल कार्ड धारत है उनके खाते में 15-15 लाख रूपए जो है सहकारी बैंको तो कहीं ऐसा जो है जो पात्र है वो पात्र लोगों को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है और नहीं मिल रहा है ऐसे पर बहुत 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 बाविमेट्रिक के माध्यम से होता है उसके बावजुद भी हो रहा है खाते में पैसे कैसे जा रहे है हिंदुस्तां समाचार ने चाप पड़े तो आख मानते हैं कि सरकार की योगी सरकान ने जो यह सब्सक्राइब कद़ाना रोजनार कर बैतर है रोजगार कि पर चैथ के से च्पयों सब्सक्या को जो है नहीं हो कि धबाने मिल पाए करें तो आप तारीब करना है करम सही है रोजगार देने के बाद यह अधा मामला यह नहीं रहाईगा आप रोजगार देंगे आप खरीट के जो है काम करेंगे छे पर खाएंगे कुई दिक्कत नहीं पढ़े गाइन पर पहले तो आप लेगा रहार है कि यह की मार्स 2022 तक रहे पर तीन महीने बढ़ा दिये धीर बढ़ते बढ़ते आप देखीगा दोजार चोवीस तक जाए तो इसे मानना चैनल पर आगामी यह लगशन के लिए लिए यह प्रायो जी तो यह बागी है वी लब लब डर साल बाकी है तो यह खिलाएंगे लोगों को रोजगार की देंगे पहली पहल पहली केवरिन पैठक और बड़ा दाव बड़ा एक स्टोक खेला है जो कि नोने कहा था कि हम ऐसा करेंगे और तीर महीने का रासन बढ़ाया है योगी सरकार ने इसके साथ ही साथ केन सरकार में विकल केवरिन पैठक हुई थी और वहां पर भी बड़ा फैसला लिय जोना है उसके तहट लगभग लगभग 6 महने तक सेतंबर 2022 तक लोगों को असी करूड़ लोगों को मुप्तरासन दिया जाए क्या मानते है यह सरकार का एक बैतर स्टोक है दो चाहिस के चुनाओं को लेकर पहले तो यहीं माना जाएगा कि जो बीपीन धारक कार्ट धारक हैं जो बिलू बाटी लाइन के लोग हैं जिकर पास में के बहुत सारे लोगों का रोजगार चला बहुत सारे लोगों की मुझदूरी चली गई जो की गाहों में रहते हैं आप उनके पास काम नहीं है या बेरुजगार हैं तो जब तक की चीजें ट्रैक पर नहीं आती तब तक उनको मदद करना एक अच्छा काम है इसमें कोई दोर आए नहीं है लेकिन मदद करने के एवज मुझ्च और लक्ष हो वह इक थिगरवात है वह राजनेतियक लक्ष तो जो भी सता में पार्टी होतती है जहां जहां जो पार्टिया क्यूंतष बाते तो आपको कई बताना क्याया इक चल लोग प tek अँचए पहुआ है अशल में इस योजना में आ तो कि वो दिल्ली में लागू ओर रही थी और पुष्ण योजना आलग से चल रही थी तो उसको हरी जैन्टी नहीं थी केजिवाल को दिल्ली में करने के लिए और कहीं ने कहीं उसमें अब्जेक्शन जो था वो केंशरकार ने रेस किया था और चुकि एक योजना चल रही थी तो उसके पैरलल दूसरी वहां पर लागू नहीं की तो मिला करके केजिवाल सरकार उस काम को जो डोल स्टेब लेने भी ने जाना था वो अनाज घर पर पहुचा कर दे रहे थी तो यह जो योजना है अब ज कि परिवार के डैवल्फिंट के लिए जरूरी है कि उसको रोजगार मेले काम मिले काम जिसको भूद क उनिर्जदर कर दो जो डोकीם को यह की मनतों तो तो क्लेम तो आप करी सकते हैं, अब ये अपोजिशन का काम है कि वो किस प्रकार से इन चीजों पर अपनी बात रखता है और लोगों को कैसे करता है, वैसे मैं एक बात और बता दुआ हूँ, आपने इसके पहले के कई सालों मों सुना होगा, कि हमारे यहां अनाज का इतना ब कोफर जब बरसात होती है, तो वो स्टाप खुला में रहता है और सड़ जाता है, तो ये इसमें कोई दिक्कत नहीं है, कि जो अन किसी के खाने के लिए इस्तमाल हो सकता है, और सुरच्छित और अच्छा अन किसी तक पहुंचे, वो डिलिवरी सिस्टम अगर सरकार ने डे करने के लिए आउशक्ता पड़ती है, और वो स्टॉक्स अब प्रॉपरली हैंडल नहीं कर पाते हैं, अगर लोग उसको उसके पास तो पहुंच जाता है, वो उसके लिए अपने भोजन के लिए इस्तमाल करता है, तो ये एक बहतर उप्योग है उसका, एक अच्छी बात ह किसी के पास में अगर भोजन के लिए इस्तमाल हो जाए, बहतर और होता कि वो कहीं उद्योग में इस्तमाल होता, और उसके लिए रिटर्ड मिलता और लोग को काम मिलता, लेकिन मैं खेर उस चीज़ को मैं सिकंडरी मानता हूं, प्रैमरी ये है कि उसका सही उप्योग होना चाहिए, वह अन्य सड़े ने, वह अनाज बेकार ना हो, जहाँ चावल का बफर है वहाँ, चावल का इस्तमाल, जिस सरकार कर सके तो बहतर है, पर दोबेजी सबसे बड़ा प्रस्न यहां पर यह है, कि आप रासन दे रहे हैं, कोबिट समय रहा रासन ठीक रहा, आपने रा क्या मानते हैं, कि एक तरह महंगाई बढ़ रही है, उसको देखते कदम उठाया गया है, या सरकार की यह मन्सा है, कि हम बैता तरीके से मुप्त खोरी की आरट डाले रहेंगे, अगर आप पिकार से लगाता रासन मुप्त करेंगे, तो निश्ची रूप से आरट जो होती ह काँ चाहिता की मुफ्त खोरी की हो जाती है, कि महगाई पर आपमें नीती बना यहीं, लगाता भम खोरी हो रहे है, अगर हम को चही आयात कर रहे है, तो जो चीजह k हमारे उपलब्द है जो हम एक्सपोर्ट करते हैं, जो हम दूसरे देशों को बैचते हैं, उससे हमें फॉरेन रिजर्बनी मिलता है, हमारा फॉरेन रिजर्ब जितना बहतर होता है, हम मार्केट में भी उतना अच्छा डिलिवर कर सकते हैं, मतलब इंटरनेशनल मार्केट की और जब आपके पास में फॉरेन रिजर्ब नहीं होगा, आपका एक्सपोर्ट डाउन होगा, तो आपके पास में फॉरेन रिजर्ब नहीं होगा, तो आपके पास में फॉरेन रिजर्ब नहीं होगा, देखे, हम जब विदेशों में पे करते हैं, तो हमें डॉलर के रूप तो उसके लिए हमें एक्सपोर्ट डेवलप करना ही पड़ेगा, एक्सपोर्ट की बिगेर हम इसके बात जहां तक है कि सरकार जो है कैसे आपने आयात और निर्यात नीती को आगे बढ़ाती है, यह इंटरनेशनल लेवल पर होने वाली चीजें हैं और इसके लिए सरकार को ए पॉलिसी रखनी चाहिए, मैं समझता हूँ भारत सरकार की इमेज अभी बहुत अच्छी है और हमारी जो नीतियां है वो वर्ल्ड वाइड एक्सेप्ट है, एक्सेप्ट कुछ और देशों से अगर हमारा जैसे चाइना के साथ में बीच में बहुत कुछ उठा पटक जो थ इस पर हमारी इस्तिती बहतर है और यह अलग बात है कि हम उन चीजों को कैसे आगे बढ़ाते हैं और इंटर्नेशनल लेवल को कैसे डिल्लफ करते हैं यहां अगर आयाट की बात करें तो तो सरसो तो तेल सही तमाब खा ड़ी टेल हैं जो आयाट करते हैं जिसकर जहां जो फिक्स कंट्री जो कि उसको उसके एक्सपोर्डर्स हैं जिनके हां कि बहुत आधिक मात्रा में होता है वो हमें देती हैं तो हमारे यह पार्म को अप्योग है इसमें कोई डाउट नहीं है और कुछ जो और चीजे हैं जो हमारी आवशक्ता की है जैसे जैसे प्रूड की कर सकते हैं तो वो जो महगाई की बात आप जो कर रहे हैं उसमें वह अनिश्चित तोरप एफेक्ट करेगा और वो जो महगाई है और यह जो खाते साथ समान देने का मामला है यह दोनों अलग-अलग रस्पेक्ट हैं अगर आप महगाई गंडोल करना चाहते हैं तो आपको और चिजिए पर फोकस करना होगा जिससे कि इंफ्लेशन ना पड़े और आम आदमी की जेप पर उसकी मार ना चाहिए पूरी तो रोपनेजिशन के लिए पर दूसरे फैक्टर्स उनको भी चुन्ट! छुक्कि हमारा डुदाई काम अधिकतर जो है रो ट्रांस्पोर्ट और अब तो काफियत तक डीजल इंजन कम हो गए लेकिन उसमें हम विजले के इस्तिमाल करते हैं लेकिन अधिकतर रो ट्रांस्पोर्ट पर निर्वर है तो जब कॉस्ट पढ़ीगी तो इंफलेशन आएगा ही लेकिन जमाखोरी की बात जहां तक है अग क्योंकि लगातार आप लोग मुप्त रासन की व्योस्था नहीं दे सकते हैं अभी काफी समय भी है और अभी फिराल कोई अंदेशा भी नहीं है अला कि चौटी लेर की बात की जारी पर अभी तक कोई अंदेशा आकड़े नहीं आएं तो क्या मानते हैं कि जिस तरह से नहीं पड़ेगी उसको लेकर रूपरिखा बनाना पड़ेगी जिससे के लेकर जो महगाई है वो बेकाबू ना हो पाए सबसे कम होना भारत में हम सबके लिए एक अच्छा संकेत है और क्योंकि मोदी जी और में income अच्छा है की महगाई का असर बहुत ही कंपढ़ेगा जैसे कुरोणाा महामारी का पूरी दुनिया में जो असर पड़ा उसका असर 그럼 भारत पर पड़ा नहीं कहीं मोदी जी बंड एकिंगे बाता सबसे को डिए बना कर ordम कि बार ऑजते हैं और कंट्राश का अबर जाते है जंता पर लगातार वही रेट फुपे क्यों जाते हैं विये रहा है आपने कहा कि जो अंतिरास्की बाजार में बाड रहा है इसे कारे बढ़ाए गए हैं. पर जया अंतराष्की बजार में रेट कम होते हैं, तो उसका लाव आमजणदा को क्यों नहीं मिलता है? उसका लादा तो Maurice ले जाती, सारा. नहीं, गवर्ण जी, आपको साध याद नहीं हैं。 पहले पंद्रा रुपे डीजल पर पर कम होए थे तो कहीं न कहीं घटा तो सरकार ने घटाया आज बढ़ रहा है बर्त बहुत तजी से रहा है आपने कोबेट की बार कहीं कोबेट की समय में रेट कम हो गए ते उस स्पीड में महंगई नहीं बढ़ी है इस प्रकार से पुरी स्पीट के समय में आवं कर रहा टार्सकूर्ट कर रहा सब्कार और पर लगए कारण है कि लयए को यदा हं कि लग्ला क्या क्यूंड बाकी देशों में लोग भूख से मरें हैं कम से कम सरकार का में इतना अच्छा रहा है पूरे ब्रिस्में में तो भारत में भी हूई है तो यह नीमरा है देखिए जो है भूख से मरने का सवाल है करूना से भी मरें है भूख से मरने का सवाल है लोग यहीं पर हमारे भारत वर्ष में भात कहते कहते जो है एक जारकंड की बिच्ची जो है खतम हो गई उसे भूजन नहीं मिला और आपको वर्ड हंगर इंडेक्स में अगर जाए तो हमारा देश जो है सबसे नबर बन पर आता है तो हम एक कहेंगे भुखमरी से नहीं इस चीज को जो है मानना पड़ेगा लेकिन आपको एक चीज बताएं यही रासन की ब्योस्था की मैं बात बताऊं की रासन की ब्योस्था जैसा हमारे साथी प्रवक्ता बीजेपी के रामनि प्रत यूनिट दिया जारहा है एक कीलो कम करके चार्चलो देता है वो कहते है कि हमें जहां से हम सप्लाइ effett लेते हैं वहां से घर्तॉली हमें इलती है एक इ Regard वह वह कहता है घड़तोली होती हम आपको कम देंगे इसके अलावां उसमें जो है जो इनका तराजू है जो वेट है वह भी जो है उसमें कम जो है लगा रखांसेटिंग कर रखी उसमें भी कम होता है इनके सप्लाई इंस्पेक्टर और इनके जो है डिस्टिक अप सप्लाई ऑफिसर डियसो उनसे भी कहिए सिकायत करिए तो जो है वो कोई जो है कारे उस पे जो है काम नहीं होता है तो मेरे कहने का मतलब यह है यह जो खाद्यान के रूप में जो ह पहले भी मैं इससे पहले बोला कि जो है लखीम पूर्खीरी की घटना है जो है करोनो करोनो रूपय जो है लाखों लाखों रूपय दूसरे एक ट्रांसफर हो रहे हैं तो यह जो बड़े माफिया हैं इनको आप इसमें लगाम लगाईए इन पर नकेल कसिये आप भी मैंश कर सबसे बड़ी बात इस चीज की जरुवत नहीं पड़ेगी महंगाई पर आप काबू रखें आपको जो है रासन बाटने की जरुवत ही नहीं पड़ेगी चाहे कैसी रोजगार स्रीजीत कर दें इंफ्राइस्ट्रक्टर में जो है डबलपमेंट के तमाम चीज़ें बड़ हर तरह इस से यह हां पर नहें नहीं सीज़ें डबलप कर यह डिस अर्या में जो सृर्शें उनको डिबलप करें तो हमें लगता है कि यह नै कि जो कदो यह जो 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 एक शरकार 2.2 आ रही है वह जो एक अछा मुकाम हासिल करिए नहीं तो आप संटुष्ट हैं अगर महाय बढ़ रही है तो प्रति ब्यक्ति आय भी बढ़नी चाहिए तो ब्यक्त क्या करें ब्यक्ति को रणैका इसको लेकर? लड़ा है लड़ेगा अभी तो बेपच्च नहीं आ रहा है बेपच्च अपने नेतागरी में कर लगा हुआ है बैटके चलती रहती है बैटके चलती रहती है प्रगत्सीन समाजवादी पार्टी हमेशा जो है 2017 से जब से योगी सरकार एक बनी है तब से हम लोग सडकों पे कि तरफ से जो बन रहे है अब जो है इसको जलदी हम लोग करेंगे ढ़ गधिंत से जलदी हम लोग करेंगे आप यह निक पाउं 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 जाने का मतलब यही था कि पुराणी सरकार क्या दे रही है क्या आप पा रहे हैं अच्छा करें जो है जवाब लेते जवाब लेते रामनिवाजी वोले कभी बता रहे है कि चार कॉर्ड मिलई नी रहा है गवरो जी दरसल दिलीब जी मेरे मित्र हैं क्योंकि पिछली सपा सरकार में जिस तरह के करफशन था तो इनको लगता है कि सायद उससे योगी जी की सरकार उबरी नहीं लेकिन मैं निशित रूप से बता दूं किसी भी कोटेदार की हैसियत नहीं है कि 5 किलो का रासन 4 किलो दे मिलता था दो रुपे किलो वह हम 15 किलो दे रहें पर यूनिट और 15 किलो पर यूनिट अगर हम एक विक्ति को दे रहे हैं तो निशित रूप से ऐसे पूरे देश में लगभग 80 करोण लोगों को जो केंड सरकार का मिल ला है उत्तर प्रदेश से 15 करोण लोगों को 15 किलो या सबसे बड़ी चीज यह है कि जिस प्रकार से इतनी बड़ी महमारी में पुरी दुनिया में लोग मर रहे थे उसमें देश की 80 करोण लोगों को भूख से नमरे उनको रासन की बेवस्था सरकार ने किया उनकी पानी की बेवस्था किया उनकी बिजली की बेवस्था किया तो अगर आप काम नहीं करेंगे जनहित के और खाली योगी जी के सरकार के आज आलोचना करेंगे तो निश्चित रूप से आग को फड़क पर रहना पड़ेगा क्योंकि उत्तरप्रदेश जन्ता योगी जी के साथ है इसलिए आपको फड़क पर रखेगी तो रामनबार जी दा तो गटने बढ़ने का अंतराश्टिय सर्फ उसका क्रम है कटेगा बढ़ेगा लेकिन उत्तरप्रदेश के असी करोण जन्ता को रासन मिलेगा कोई भी देश में भूखों नहीं मिलेगा इसका प्लान हमारी सरकार ने करना जी कह रहा है राम रामनबाद जी कि आप रोड़ और पांच किलों के बदले जितने भी जो है कोटेदार हैं मैं आपके चैनल के माध्यम से उत्तरप्रदेश सरकार योगी सरकार को आगाह कर रहा हूं जाच करा लें जाच का भी सह है बहुत बड़ा स्कंडल का भी सह है और बीपील कार्ट धार्कों के जो है खाते में पैसा जा रहा है लाखो लाखो रूपए है मेरे पास वाट्सप पड़ा हुआ है पेपर की कटिंग है मैं पेपर की हिंदुस्तान पेपर की इसको जाच करा है और जो इसमें लिप्त लोग है जो सनलिप्त लोग हैं उनके उपर जो है डंदात्मक कारवाई जैसा भी जो है जो का किलो का इतना पैसा नहीं हो सकता है तो लिखे देंगे योगी जी की सरकारे उसको उल्टा टांगेंगे मैं एक मिनट सुनाना चाहता हूँ हिंदुस्तान पेपर का मेरे पास कटिंग है जिसमें जो है बीपिल काड धारकों के नाम खोले जा रहे हैं सहकारी बैंकों में खाते से क्री होने की आजंका यू जमा हुई रकम निकाली गई राजर्यस्वरी इसमें पंत्र लाग च्वराषी हजार四 इसको मामले को आपके चैनल के मांध्यम से उठा रहो हूं इतना बड़ा प्लेटफ़ार्म जो है अगर है तो यह बात जो है योगी जी तक जाननी चाहिए और जो है उनको संख्यान में लेके जिए इसमें कारवाई करना चाहिए और जो भी इसमें संलिप्टता जिसकी जिसक के उपर कठोर्त से कठोर्तम जो है जिए डंड का प्राभधान होना जिए जड़ेगे मांचा जिए क्या मानते जो नहीं कहा है कि स्केंडल चल ला है और पांच फिर चारकलो मिल ला है और खाती जो धाराग में पैसा पहुंच रहा है वहां पर हेरा फेरी हो रही है इस तरह का स्केंडल बता रहा है हिंदुस्तान समाचा कोई पेपर रहुस में निकला हुआ है उस संग्या लेते हैं कि आम आनते पर अगर सिस्टम है एक सिस्टम के दहां गवर्मेंट अपना सिटप बनाया हुआ है अगर उस पे कहीं कोई इस प्रकार की बात सामने आ रही है कोई गोटाला हो रहा है तो जांच का विशय है और जांच होनी चाहिए और चेक होना चाहिए कि क्या है और अगर जहां तक बात जहां जातर है कि लिवसियु गवाटर है जिरले को जातरर करें अटिमेंट क्या है कोई क preach जुख जो फैंडर की क्या हैरे है कि गविशन क्या है और अपछा की लिए ऑफिश्टम हो रहे है अटियु आ जबेक निद्ध ऑचा जुठा मुत्तरण था इस य से फे फेंडिव एक बड़ी बात है और यह निश्य तो बहुत गंबीर बात भी है इसको गंबिरता से लिए जाना चाहिए तो यह करवण है जान्स करके दंडा गया जाना चीह हो रहा है और विजयी हो रही है और पर बैठे हुए है आपके मैं लखनू की बात बता रहा हूं कई ऐसे कोटेद हमारे जानने वाले लोग हैं जो की इसी छेत्र में रहते हैं लखनव राजधानी की बात बता रहा हूं इसमाइल गंज है आपका चीनहट है यह तमाम एजो एरिया गोमती नगर इंद्रा नगर इन सब जगों की बात बता रहा हूं कोटे दार जो है वाकई में पांच किलो ए जौन पूर भी यह तो मेरे कहने का मतलब की जो है अगर फ्रस्टाचार हो रहा है इतनी बड़ी गड़ी हो रही है तो निशित तोर पे जो है ऐसे कोटेदारों को डंडित करना चाहिए और इन में जो है जो भी अधिकारी सनलिप्त है यह बहुत बड़ा इसू है यह लोग माफिया जो पैदा है जो भरे पड़े हैं इनको जो है तुरंत डंडित करना चीए उनको जेल भेजना चीए क्योंकि वो एक जो है जन भावनाओं से और सरकार की जो है जो अच्छी मंसा है उस मंसा को जो है पूर्ण नहीं होने देना चाह रहे हैं मैं इस पर स्क्वाल तो जो है मुझे देखना भी पड़ता है कभी-कभी मन कर दिया चले गए देख लिए वाकई में इस्तिती क्या है वही चीज़े हम आपको बोलेंगे हम जो बोल रहे हैं सब लोग वाकिफ है रामनवाजी आप बैठे हुए हैं और आपको यह मामला उठाना आपको जेखना गवरो जी अभी दिलीब जी बता रहे थे कि बगल जिले के मामला था उसे में जानकरी बता दूँ प्यपरम छपाता मेरे भी संग्यान में है वह समाजवादी पार्टी के नेता थे उन्होंने दो महिलाओं फे जमीन लिखवाई थी उसी का पैसा छे लाक एक में पंद्रा खाता था लोगों को लगा आप भी समझते हैं कि पंद्रा लाक उर्पे जिसी भी उसको नहीं मिल सकता है पंच किलो पंद्रा किलो रासन में पंद्रा लग कैसे मिल जाएगा उसमें वह नेता गिरफतार हुए हैं वह समाजवादी पार्टी के नेता थे उन पर कारवाई लेकिन मेरे पास जो है जो इसमें जो है आया आया सीप एक ही लोग नहीं है यहां पे कई लोग मुस्लिम भी हैं पंद्रा लाक रुपे कैसे ट्रांफर हो जाएगा पंद्रा लाक शे लाक मैंने बताया ना कि इस पे जाचवी इस पे समाजवादी पार्टी के तीन नेता ग जब उनको मालूम हुआ कि यह पैसा जो है कम हमको देके हमारी जेमीन लेकि उन्होंने कंप्लेन किया उस पर डीम ने जाच कराई सही पाया गया तीनों नेता समाजवादी पार्टी जेल चले गए जो भी चीज है पर अभी जो हमारा मुद्दा है मुद्दा हमारा यह है कि कि जो मलगतार मैंगाई बढ़ रही मिदा वालो कभी चाह काम चलने बाला नहीं और मैंगाई बढ़ा करी में ऐताद्रह से जो फैस अ मने की निति बनानी पड़ेगी जमाखोरी को लेकर नीतिर वाने चाहिए केबल मुप्त खाद्धान युजना से इसका लाब नहीं मिलने बाला है और ये युजना को क्यों बढ़ाया गया है और क्या युजना 2024 तक चले ये तो फिराल बक्त होताएगा पर एक बार साफ है कि केबल और केबल महगाय को देखत युजना लाई गई है पहले तीर महीन योगी सरकार ने बनाई है अपनी बैठक में उसके पर केंदी मंत्री मंदल की बैठक हुई थी उसमें इसको छे महीने बढ़ा दिया गया है फिराल इस चर्चा में जुड़ने के लिए आप सभी का धन्वार अब अगर हम बात करें पूरे बिगेंचर्चा की महँगाई से कहले कि जब तक हम झमा खोरी को ले कर नीती नहीं बनाएंगे जब तक हम निराती को को Лेकर नीती नहीं बनाएंगे तब तक हम महगाई को रोक नहीं पाएंगे क्योंकि अगर महगाई रेट कम हो रहा है तो उसका असर आम जनता को नहीं मिल पाता है एक बार तेल की दाम बढ़ने के बार बिसम परस्थित्यों में कुछ बहुत ही बड़ी परस्थित्यों होती है तो रेट कम होते हैं अन्लेता लगाता है स्वाष्त की बात हो चाहे स्वास्त की बात हो, चाहे घरवली वस्तियों की बात हो, तो यहाँ पर सरकार आई है उत्तापिडेस में, निसी रूप से नीतिया बनानी पढ़ेगी, जब आग खोरी को लेकी को बड़ा प्रदेश है, बहुत बड़ी आबादी है, अगर उत्तापिडेस में हमने लाने पड़ेगी नीती, जो कि म्यागाई को कम कर सके, तो आज की बिकन चर्चाब इतना ही, अगली बार फिर किसी नहीं मुद्धी तक लूप से नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच, साहस, सरोकार